वेल्कम बाक टुम्यु चानल चलिए स्टार्ट करते हैं आज पर आज के इस एपिसोड में हम लोग यहां पर डिसकस करने वाले हैं सूज़लान इनर्जी के बारे में तो स्टार्ट करते हैं सूज़लान इनर्जी अगर देखेंगे तो काफी अच्छा खासा है यहाँ पर मार्केट अभी उतनी जादा तेजी से नहीं बड़ी है बट सिर्फ और सिर्फ यहां पर प्रॉफिट गोथ हम लोगों को बढ़ते नज़र आ रही है यह एक आप कह सकते हो कि पॉजिटिव फैक्टर भी है क्योंकि यहां पर कंपनी की मार्जिन यहां पर लगातार एक्स्पैंड कर र नज़र आ सकता है क्योंकि टैक्स बेनेफिट ऐसा नहीं होता कि आपका साल दर साल चलता जाएगा तो यह चीज़ आपको देखनी होगी कि मतलब कंपनी जब तक यहां पर आप लोग देख रहे हो कि वेंड इनर्जी अच्छा परफॉर्म करी है अच्छा परफॉर्म करें लेकिन जब यहां पर पूरा सेक्टर एक तरह से थोड़ा सा वहां पर पर टैक्स लगेंगे तो थोड़ा सा यहां पर गिरावट जोगा बाकी कंपनी के मुकाबले आपको देख सकते हो तो ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा कंपरेटिवली क्योंकि अभी भी फंडमें अगर अगर देखोगे और उस पीस पे ट्रेड लोगे तो अभी इस यहां पे नीच आएंगे तो आगर अगर देखोगे त्रेवली कमपनी की कापके ऑच्छी सेल्स अमनों को भड़ते नज़र आ रही हैं यहां पे ट्रेंदियं में को यहांग पीन साल की अगर average लोग है तो उसमें 25% बढ़ा है तो इसका मतलब है कि company की sales अभी भी यहाँ पर बढ़ते आपनों को नजर आ रही है और in fact अगर देखा जाए तो पिछले कुछ सालों में इतना खास sales नहीं बढ़ी है अब जाके यहाँ पर company की sales ज्यादा तेजे से बढ़ है और मोस्ट वैसा ही केस हुआ है जैसे यहां पर आपका मैंजगांट शिप बिल्डिंग का हुआ था company की प्राइज पहले से भागना स्टार्ट कर दी और दो-तीन साल बाद वहां पर उनका sales इल्टिमेट जाके बढ़ा है तो यह चीज इसमें अभी आपको देखने के लि सकती है हलां कि वह चीज़ डिमांड इंड सप्लाय पर भी डिपंड करती है अगर पब्लिक ओवर और निहां से नहीं डर के भागती है तो आप्वेसली स्टॉक प्राइज नहीं करेगी तो कंपनी के ऊपर रियाक्शन दिया जाता है पब्लिक के थुरू लेकिन पब्लिक अगर अच्छी नहीं है तो हो सकता है रीटेलर उस पर बहुत जादा बेज दें लेकिन कभी-कभी यह होता है कि एक्सपेक्टेशन की विव पर रीटेलर अच्छी ना आने पर भी नहीं बेज़ते हैं कभी-कभी तो वह चीज़ तो हम छोड़ देते हैं लेकिन अगर देखी जाए तो यहां पर बढ़ते नजर आ रही है अभी इसके लावा पॉब्लिक यहां पर कम होते नजर आ रही है लेकिन अगर नंबर ऑफ शेयरोलर बहुत साथा बढ़ गया और मुस्ट तेरह से यहां पर 41 के आसपास पहुंच गया है अभी यहां पर चार्ट तो चार्ट पर फिर से थोड़ा सा बुशनेस नजर आ रही है अगर आपको यहां पर इस्तॉक को उठाना है तो 85.53 के ऊपर यहां पर आप लोगो स्टॉक को पर सकते हो और यह देख सकते हो कि काफी बढ़ा यहां पर अप्रेंट आपको देखने के लिए मिला लेकिन इसक इसके ऊपर कंपनी यहां पर आपको फिर से एक चोटा सा रनाब दे सकती है क्योंकि अभी उतना बड़ा नहीं हुआ बड़ा नहीं हुआ पर आपको ब्रेक आउट आता है तो फिर आपको 20-25 परसंट 30 परसंट भी तार्गेट आपको देखने के लिए मिल सकते हैं अभी के आपको फंडमेंटली हमें उतनी कंपनी सांट लगती नहीं इवन तो कंपनी की सेल्स अब बढ़ रही है लेकिन फिर यहां पर देखा जाए जब कंपनी की सेल्स अल्टिमेटली बढ़ती है तो एक्सपेक्टेशन्स रियालिटी से मीट कर जाती है और उसके बाद वहां प पर आने में काफी समय लगा देते हैं तो हम कहेंगे कि थोड़ा सा साउधान भी जरूर रखना यहां पर फिलाल अभी इसी के साथ चलेंगे मिलेंगे अगले वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना शेयर करना और साथे साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन भी जरूर दबाना ओके बाए